बारहवीं क्लास का जो इंग्लिश का पेपर था उसका जो सॉल्यूशन है उस प्रकार से है। पहले वाले वीडियो के अंदर थोड़ा सा वीडियो का जो फ्रेमिंग था वो कम आ रहा था, इसलिए दूसरा वीडियो बनाना पड़ा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के अंदर, और जो आपके आंसर्स हैं वो आप देख सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला जो क्वेश्चन आपका, I never saw him look so tall, M Hamel, इसका आंसर होगा stood on the chair. Who wants to drive a car, ये सपना था मुकेश का। Douglas decided to learn to swim when he was, Douglas की उम्र क्या थी जब उसने तैरना सीखने का निश्चय किया था? उसकी उम्र थी दस और ग्यारह साल। What was the name of daughter of iron master, iron master की जो बेटी थी उसका नाम था एडला। गांधी जी ने अंग्रेज़ों को हमारे देश से निकलने के लिए कब आग्रह किया था? तो ये काम किया था नाइनटीन सेवनटीन के अंदर। चंपारण डिस्ट्रिक्ट बटा हुआ था बड़े बड़े जागीरों के अंदर। इनके मालिक कौन थे? इनके मालिक अंग्रेज़ थे और इन पे काम कौन करते थे? भारतीय काश्तकार। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। उसका चेहरा लाश की तरह हो रहा था, लाश की जो राख होती है उसकी तरह हो रहा था। यहाँ पर किस अलंकार का प्रयोग किया गया है? तो इसमें सिमिली का प्रयोग किया गया है, यानी कि उपमा अलंकार का। That shut upon their lives like catacombs. Catacombs का मतलब क्या होता है? कैटाकॉम्स का मतलब कब्रें होती हैं। तो यहाँ पर सिमेट्रीज, टूम और ग्रेव तीनों का अर्थ ही कब्र होता है, इसलिए इसका आंसर होगा all of these. Can teach us when everything seems dead, जब प्रत्येक चीज़ हमें मृत दिखती है तो हमें शांति के साथ जीने का पाठ कौन सिखा सकती है? तो ये था आपका earth. Makes human beings love life in spite of troubles and suffering, पीड़ाओं के बावजूद और उलझनों के बावजूद नेचर, नेचर ही हमें प्यार करना सिखाती है। और आंट जेनिफर टाइगर की जो कवयित्री है वो कौन है? Adrienne Rich. The poet suggest to keep quiet, कवि हमें यहाँ पे सजेस्ट, सजेस्ट करता है कि हम एक सेकंड के लिए शांत रहें, फॉर ए मोमेंट। इसके बाद में आपको ये रिलेटिव क्लास था तो हु को जोड़ना था आपको, तो हु यहाँ पर ही के पास जोड़ना है आपको, ही वो, और फिर हु के बाद में यहाँ से ही को हटाकर ये लाइन लेंगे पहले, यानी कि he who has seen nothing but bangles, और फिर was born in the caste of bangle makers. दूसरा क्वेश्चन ये बड़ा आसान था, हुज वाला प्रश्न आपको बीच में लगाना है बस, और हटाना क्या है देयर को। इस वाले के अंदर आपका आंसर एज सुन एज होगा और इस वाले के अंदर आपका आंसर इन अप टू हो जाएगा। My car on the way, इसमें ब्रोक डाउन हो जाएगा आपका आंसर। ऑल पेरेंट्स वाले के अंदर आपका आंसर ब्रिंग अप हो जाएगा। Come and sit by me, आओ और मेरे पास बैठ जाओ, तो इसमें बाई हो जाएगा आपका। Pay attention on your study, तो इसमें आपका ऑन हो जाएगा। पैसेज की बात करते हैं, आपका पहला पैसेज आपका वंडरफुल वर्ल्ड फुल ऑफ, तो वंडरफुल जो वर्ल्ड है, वंडरफुल वर्ल्ड ये किससे भरा हुआ है? ये भरा हुआ है ब्यूटी, चार्म एंड एडवेंचर, तो इसका आंसर हो जाएगा ये।
Why would the writer like to go to company of bright young children, तो इसके अंदर आपका आंसर यहाँ से हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा यहाँ तक, ठीक है। और फिर आपका तीसरा क्वेश्चन है, if we have love in our hearts what do animals do, अगर हमारे हृदय में प्यार होगा तो वो क्या करेंगे। हम्म, तो इसके अंदर आपका आंसर हो जाएगा ये रहा, if he has any love, तो यहाँ से हो जाएगा यहाँ तक। How do human beings behave if we dislike them, तो यहाँ पर इसका आंसर यहाँ से हो जाएगा, if we are afraid of them, if we show our dislike of them, तो ये इसका आंसर हो जाएगा आपका। ब्लूम शब्द का फ्लरिश हो जाएगा, फ्लरिश इसके अंदर होगा कहीं ना कहीं। ब्लूम यानी खिलना होता है, फ्लरिश करते क्या होता है, पलना फूलना। और फोई का मतलब होता है शत्रु, तो इसका फ्रेंड हो जाएगा आपका आंसर। आपको एंटोनिम पूछ रहा है यानी कि विलोम शब्द पूछ रहा है ये। पहले वाले पैसेज की बात करें तो आपका ये बड़ा आसान था। दूसरा पैसेज आपका है स्पेशल इवेंट पूछ रहा है इसके अंदर, स्पेशल ओलंपिक के अंदर, तो वो है इवेंट आपकी फर्स्ट लाइन के अंदर ही थी, हंड्रेड मीटर रेस, ये आपका आंसर था। दूसरा क्वेश्चन है what happens with the ninth athlete, नौवें एथलीट के साथ क्या हुआ था, तो नाइन्थ जो एथलीट था वो गिर गया था, जब रेस स्टार्ट हुई थी तब वो गिर गया था। फॉल्स ऑन ट्रैक, ठीक है, फॉल्स डाउन, ये रहा नाइन्थ स्मॉलेस्ट फॉल्स डाउन। और फिर आपका how did the audience react for the eight athletes, eight athletes के लिए ऑडियंस ने कैसा रिएक्ट किया था, तो यहाँ पर इसका जो ऑडियंस थे उन्होंने उनकी प्रशंसा करी थी इस काम के लिए कि उन्होंने उस गिरे हुए व्यक्ति को भी उठाकर साथ चले थे वो। The audience was so moved, यहाँ तो हो जाएगा आपका आंसर है ना, ये क्लैप तक हो जाएगा, ये तालियां बजाना शुरू कर दिया था उन्होंने। What is empathy, empathy किसे कहेंगे अपन, empathy is the capacity understand another's experience from his point of view, इसे आप एम्पैथी कहेंगे भाई। और how and why did the authorities honour the athletes, तो इसके अंदर आपका आंसर हो जाएगा बाई अवार्डिंग से लेकर यहाँ तक। सेक्शन सी के अंदर आपका प्रश्न है मॉडर्न वर्ल्ड किससे भरा हुआ है, तो modern world insecurity, war, worries, इनसे भरा हुआ है। और टाइगर किंग वाला पार्ट आपका प्रतिबंधपुरम वाला पार्ट था ही, जिसके अंदर उसने सौ बाघों को मारने की कसम खाई थी, इसलिए उसका नाम टाइगर किंग पड़ गया था। सदाओ के पिता की मुख्य चिंता सदाओ की शिक्षा थी। लैम पूरे दिन अपने बगीचे के अंदर मधुमक्खियों को देखा करता था और कई प्रकार की चीज़ें जिनको सुनता था वो देखता था, बैठता था, लिसन, लिसन करता था।
थर्ड बेल के अंदर, फर्स्ट बेल के अंदर कुर्सी निकालनी थी, सेकंड बेल के अंदर बैठना था, थर्ड बेल के अंदर खाना खाना शुरू करना था। और यहाँ पर डगलस का जो पूछना आपको एक्सपीरियंस कि डगलस जब डूब गया था पानी के अंदर तो उसके साथ में बाद में क्या उसने अनुभव किया वो लिखना था इसके अंदर। और वॉन स्टाले के रूप में साइन क्यों किए रेड ट्रैपर ने, क्योंकि एडला ने उसके साथ रेड ट्रैपर की तरह व्यवहार नहीं किया था, उसको एक कैप्टन की तरह बिहेव किया था। तो अंत में वो ठीक हो जाता है और उसको ग्लानि होती है, तो वो लास्ट के अंदर एडला के लिए एक छोटा सा प्रेजेंट देता है। उस प्रेजेंट के अंदर एक लेटर देता है, उस लेटर के अंदर ही उसने साइन किए थे कैप्टन वान स्टाले के रूप में। स्माइल किस बात को दिखाती है पोइम के अंदर, तो कवयित्री की जो स्माइल है वो उस बात को दिखाती है कि कवयित्री अपने दर्द को अपनी माँ से छुपाना चाहती है। एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम की जो थीम है वो क्या है, इसके माध्यम से कवि है वो स्लम के जो बच्चे होते हैं उनकी जो ज़िंदगी है उनके बारे में बताना चाहता है और वो उनकी ज़िंदगी में सुधार करना चाहता है। कीपिंग क्वाइट, कीप रहने से हमें क्या मिलेगा, मतलब क्वाइट रहने से हमें क्या मिलेगा, तो क्वाइट रहने से हमें अपने आप का इंट्रोस्पेक्शन करने का टाइम मिलेगा। हम एक पल के लिए या कुछ समय के लिए अपने आप को देख सकते हैं। सदाओ ने अपने दुश्मन को क्यों नहीं मारा? सदाओ ने अपने दुश्मन को इसलिए नहीं मारा क्योंकि वह पहले डॉक्टर था और डॉक्टर का पहला फ़र्ज होता है कि व्यक्ति का जीवन बचाना, और दूसरी बात सदाओ एक अच्छा नागरिक था और उसने मानवता के धर्म को पहले निभाया। महाराज ने क्या घोषणा करी थी? महाराज ने घोषणा करी थी अगर किसी ने बाघ का शिकार किया, यहाँ तक कि बाघ के ऊपर किसी ने पत्थर भी मारा तो उसकी जो संपत्ति हड़प ली जाएगी। हैंडसम इज हैंडसम डज ये डेरी ने कहा था, और इट इज़ हिज करम इज़ डेस्टिनी ये मुकेश की दादी ने कहा था क्योंकि वो बैंगल मेकर परिवार में जन्मे हुए थे इसलिए। और लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट क्या था, इसके अंदर आपको बताना है कि वो इंडिगो बोते थे पंद्रह परसेंट के ऊपर और उस पूरी की पूरी खेती को अंग्रेज किराए के रूप में लिया करते थे। वाइवला फ्रांस का मतलब क्या होता है? फ्रांस जिंदाबाद, long life France. We too are human beings, हम भी इंसान हैं। इसके अंदर विक्टिम कौन था? विक्टिम इसके अंदर वो बूढ़ा आदमी था जो एक खाने के पैकेट को डोर से पकड़ के लेकर जा रहा था अपर कास्ट के व्यक्ति के लिए, जिसको बामा ने देखा था। और यहाँ पर गैल्सबर्ग इलिनोइस क्या है, ये थर्ड लेवल पार्ट के अंदर वो शहर है जहाँ पर चार्ली थर्ड लेवल के रूप में यात्रा करके आता है। सदाओ का इनाम क्या था? सदाओ के द्वारा उस सैनिक की जान बचाना ही उसका इनाम था। सेक्शन डी के अंदर बात करें तो यहाँ पर आपको मकान किराए पर लेना है, यानी कि आप ढूंढ रहे हो, तो इसमें टाइटल के रूप में ऊपर आएगा अकोमोडेशन वांटेड, और फिर आपको ये बताना था इसके अंदर क्या चाहिए आपको। और या फिर आप नोटिस कर सकते थे, नोटिस का जो टाइटल होगा वर्ल्ड डायबिटीज़ डे होगा।
और इसमें आपकी रिपोर्ट थी, ये रिपोर्ट थी 300 प्लांट्स लगाने हैं आपको आपके स्कूल के अंदर। तो ये आप जो प्लांटेशन प्रोग्राम होता है या फिर जो एनुअल फंक्शन की जो रिपोर्ट है उसको भी आप इसमें ऐड कर सकते थे थोड़ा सा चेंज करके। और ये आपका था ही गेस्ट फैकल्टी टीचर का post graduate teacher in English, इसकी क्या लिखनी थी आपको, एप्लीकेशन फॉर जॉब। ठीक है, इस प्रकार से आपका ये पेपर था। उम्मीद है कि आपको ये पेपर बहुत शानदार तरीके से किया होगा। आने वाले एग्जाम्स के लिए आपको best of luck. Thank you, good luck.